एक थी गिलहरी और एक था कौवा। दोनों अच्छे मित्र थे। उनका एक और मित्र था भालू। एक दिन गिलहरी, कौवा और भालू एक साथ बाग में बैठे थे। कौवे ने कहा, आओ हम सब मिलकर खेती करें। जो पैदा होगा उसे तीनों आपस में बांट लेंगे। गिलहरी और भालू को कौवे की बात बहुत पसंद आई। गिलहरी बोली, चलो खेत जोत आएँ। भालू हल ले आया। कौवे ने कहा, तुम दोनों चलो, मैं बहुत भूखा हूँ, रोटी खाकर आता हूँ। गिलहरी और भालू मिलकर खेत जोत आए। कौवा बैठा रहा। अगले दिन गिलहरी ने कहा, चलो खेत में बीज बो आए। कौवा बोला, तुम दोनों चलो, मैं बहुत थका हुआ हूँ, थोड़ा आराम करके आता हूँ। गिलहरी और भालू मिलकर बीज बो आए। कौवा पेड़ पर बैठा सुस्ताता ही रहा। थोड़े दिन बाद गिलहरी ने बताया, पौधे बड़े हो गए हैं, चलो खेत में पानी दे आए। कौवा बोला, तुम दोनों चलो, मैं बहुत प्यासा हूँ, पानी पीकर आता हूँ। भालू और गिलहरी खेत में पानी दे आए। कौवा पेड़ पर से हिला तक नहीं। कुछ दिन के बाद फसल पककर तैयार हो गई। गिलहरी बोली, चलो मिलकर फसल काटें। कौवे ने कहा, तुम दोनों चलो, मैं पीछे पीछे आता हूँ। भालू और गिलहरी फसल काट आए। कौवा बाग में ही घूमता रहा। जब अनाज तैयार हो गया तो गिलहरी और भालू अपना अपना हिस्सा खेत से ले आए। कौवे का हिस्सा खेत में ही पड़ा रहा। कौवे ने सोचा, अभी कौन जाए खेत पर, कल सुबह खेत पर जाकर अपना हिस्सा ले आऊंगा। रात में जोर से पानी बरसा। कौवे के हिस्से का सारा अनाज बहकर बर्बाद हो गया। कौवा पेड़ पर बैठा हाथ मलता रहा। तो देखा बच्चों, आलस्य का फल कैसा होता है।